नमस्कार दोस्तों स्वगते हैं आपका इस्टेटी फॉर्ट सिविल सेज में वीडियो को पूरा देखिए कोई भी आपका फीडबैक है कोई सजेसिन तुरंद वीडियो में कमेंट करके जरूर पता हिए अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वीडिय नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस्टेटी फार इजाम्स में दोस्तों टॉपिक वाइस करेंट फेर को आगे बढ़ाते हुए आज भी उन लोग 5 टॉपिक को इस वीडियो कमाध्यम से कभर करेंगे हैं वीडियो सुरू करने से पहला बताना चाहता हूं नमबर है इस पर कॉल वाट्सप करके जहनकारी प्राथ कर सकते हैं तो दोस्तों आज वीडियो सुरू करते हैं देखते हैं अचको पहला टॉपिक यहां पर जो भी टॉपिक लिया जा रहा है वह जुलाई 2023 से लेकर जो है आप तक कि जो मुस्ट इंपॉर्टन फैक्ट नीरे चोपरा ने 87.66 मीटर दूर भारा फेक कर इसमें इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है तो लुसाने डायमंड लीग 2023 में गोल्ड मेडल नीरे चोपरा ने जीता है और इससे पूर्व टोक्यो अलमपिक जो आईजित किया गया था उसमें इन्होंने सौन पदर जीता था और इसे पूर्व जो है दो हाट डायमंड लीग में भी इन्होंने 88.66 मीटर भारा फेक कर सौन पदर जीता था अभी हाले में जो है बिस्व एथेलेटिक्स चेंपियंशिप में पूर्चों की भारा फेक असपर्धा में जो नीरे चोपरा जी है इन्होंने राज़त पदर जीता है और उसी प्रतियस परधा में ग्रेनेडियन भाला फेक की जो खिलाडी है एंडर्सन पीटर्स ने जो है इन्होंने 90.45 मीटर थोरो के जो साथ जो है इन्होंने सौन पदर जीता है तो विस्व एथेलेटिक्स चेंपियंशिप जो आजित किया गया था सन्वित रज अमेरिका की ओरेगन में यहां पर नीरे चोपरा ने रज़त पतक जीता है और उसी प्रतियोकता में ग्रेनेडियन भाला फेक की लडी एंडर्सन पीटर्सन ने जो है 95.45 मीटर थोरो फेक का जो है वहाँ पर सौन पतक जीता था और नीरे चोपरा जो है यह हर्याना राज क पानी पत के रहने वाले हैं पिस प्रकार जो है टोक्यो ओलंपिंग में सुनद पतक जीतने वाले जो खिलाड़ी हैं आपके दिर्याच चोपड़ाजी हैं और इन्होंने लुसाने डायमंड लीग 2023 में गोल्ड मिडल जीता है और इसे पूर्व दोहा डायमंड लीग में इन् रज़त पतक जीता है अगला जो टॉपिक है भारत के सॉलिसिटर जनरर भारत के जो मौझूदा सॉलिसिटर जनरर हैं तुसार महता जी इनको कैबिनेट की नियुक्ति समित एसीसी द्वार जो है तीन साल के कारेकाल का जो है विस्तार दे दिया गया है इनकी जो नियुक्त के नियुक्ति समित की जो अस्थापना के गईती गठन किया गया था वह 26 जनवरे 1950 को गठन किया गया था और इसको जो अध्यच होते वह प्रधान मंत्री होते हैं अर्थात वर्तमान में जो है नरेद मोदी जो है एससी के अध्यच है स्वालिसीटर का जो पद होता है वह देश का दूसरा सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है और यह जो है जो अठानरी जनरल होता है उसका सपोर्टी होता है और भारत का सबसे बड़ा जो कानुनी अधिकारी होता है वह अटानरी जनरल होता है और इसका जो सायोगी होता है आपका स्वालिसिटर जनरल होता है और इसका जो कारिकाल होता है वो तीन साल के लिए जो हैं की नियुक्ति की जाती है और वरतमान में जो है तोसार मैता है इन पहले स्वोद्लेशी पर्माड रेक्टर का संचालनकरात के काकिरपार पर्माड उर्जा प्रयुजिना की एपईपी 40 में जुरू हुआ है और यह जो है 700 मेगावाट का परमाड उर्जा रियक्टर है और यह जो रियक्टर है यह वानरिजिक सन्चालन शुरू कर दिया है इसे पूर भारत का पहला परमाल रियक्टर अपसरा था और ये मुंबाई के भावा परमाल अनसंधान केंदर के ट्रामबे परसे में बनाय गया था और इसका उद्गाटन है ततकाली प्रधामंत्री जोहाला नेरू ने 20 जनुरी उननीज सताओन को इसका उद्गाटन किया था तो भारत के पहले सोदेशी परमाल उज्जा रियक्टर जो है अपके गुजरात के सूर्य जिलिक काकरा परमाल उज्जा परयोजना में शुरू वित्वर्ष 2022-23 के दौरान तमिलनाड जो है कुल 5.37 billion अमेरिकी डालर और इसका पूरे देश का निर्यात किया था उसमें लभग 23 फेजदी जो हिस्तेदारी रही है के साथ जो है इलक्टरानिक सामान के निर्यात कर जो है इसमें पहला स्थान पात किया है तो पहले स्थान में इलक्टरानिक निर्यात में पहले स्थान पर आपका तमिलनाड को है दूसरे अस्थान पर उत्र प्रजिस है 209.9 billion अमेरिकी है और है यह दूसरी अस्थान पर आतिसे अस्थान पर है अपकुए ब thorough निर्याद इसलिए ज़ाध हैं क्योंकि वहाँ पर फॉक्स-कॉंड ट्रिक्ट्र एलक्त्रॉनिक्स सेलइक। सेमेंस, सोनी, एवीबी और पेगा ट्रॉन साइज जो है बहुत सारी इलक्ट्रानिक जुनिर्मारता कमपनियों ने अपना निर्मार किंद्र बनाया है यही कारण जो है इलक्ट्रानिक निर्याद 2022-23 में तमिलनाड पहले स्थान पर रहा है अगला जो टॉपिक है प्राक्तिक आर्क हो जागया है भारतिय भूब अज्यानिक सर्वेचन GSI दोर जो है ओडिसा में भारत सबसे बड़ा प्राक्तिक महराब जो है वो खोजा गया है और यह जो महराब है यह एक अंडाकार का महराब है और इसकी जो आधार के लंबाई वा आपके 30 मीटर है और इसकी उचाई आपके 12 मीटर है तो सीरी सीरी परिच्छा में पूछेगा कि भारत का सबसे बड़ा प्राक्तिक आर्क यह महराब जो कहां खोजा गया तो आपके ओडिसा में खोजा गया है आए इससे लेटर कुछ प्रश्णों कम लोग प्रेक्टिस कर लेते हैं आपके परिच्छम किस प्रकार से प्रस्ण पूछ सकते हैं यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है पहला जो स्टेटमेंट है लुसाने डायमंड लिग दो जातेज का खिताब नीरच चोपड़ा नहीं जीता है इसका दूसरा स्टेटमेंट हो अभी सही है आपका है भारत के पहले सोदेशी परमादू रियक्टर के संचालन जो है वो गुजरात राज के सूरत के काकरापार में सुरू है तो इसकी दून स्टेटमेंट आपके सही है इसका जो आपका सही है अगला जो स्टेटमेंट उस यह देश का सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है भारत के वर्दमान अटार्णी जनरल आर वेंकर्ट रमनी है और कैबिनेट के नियुक्ति समीती ACC के अधर ग्रे मंत्री होते हैं आपको आपके लिए चार विकल दिया गया है विकल आप लोग पढ़ लेजे पहला जो स्ट कानून जो अधिकारी होता है वह है स्वालिसिटर जनरल नहीं बलकि महानियावादी होता है महानियावादी जो है वह देश का सबसे बड़ा कानून अधिकारी होता है स्वालिसिटर जनरल जो है वह महानियावादी का सहयोगी होता है वह अस्रिस्ट करता है और तीसरा जो स इंडियों लोग महानयावादी की नाम से जानते हैं तीया तीसरा जो स्टेटमेंट आपका सही है चौथा गलत है काबिलेट के नियुकति समीत इस प्रकार जो है पहला और तीसरा जो स्टेटमेंट आपका सही है दूसरा और चौथा गलत है यहाँ पर जो है केवल एक और तीन आपका सही होगा केवल और एक और तीन कर लिजिए आप लोग यहाँ पर इसको हम लोग और इसका जो आप्शन ए है उसको सही मान लेंगे आप लोग पहला और तीसरा जो स्टेटमेंट आपका सही होगा केवल एक और तीन देश का सबसे बड़ा जो कानुन अधिकारी होता है वह आठानरी जनरल होता है तिसले इसका जो दूसरे स्टेटमेंट यहाँ आपका सही होगा तो यहाँ पर माल देजिए इसका जो आप्शन इह है वह आपका सही है केवल एक और तीन आये थे हैं अगला प्रस्ण लोग यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिया गया है भारतिया भूब ज्यान हो जाओ जाए हैं दूसरा इस्टेटमेंट में वित्टवशική दो थे स्टेश के दार रा तमिल नावनडन ने इल लक्रानीक सीरा प्राक्तिक निद्यात में पहला स्थान प्राप्त किया है कीवल एक सब्सुख्या क Zusा कीवल दोनों से यह इमिरमेंबस कोई नहीं थी है और भारतिय भुग वग्यानी सर्वेशन द्वारा ओडिसा में भारत को पहला प्राक्तिक महराप्त हो जागया है यह स्टेट्मेंट अपका सही है दूसरा स्टेट्मेंट यह भी सही है किता मिलावन वित्वश 2022-23 के दौरान इलक्ट्रानी सामान निर्यात में प्राक्त किया है इसके दौने स्टेट्मेंट आपके सही है आसा है आप सब्सक्राइब को बहुत कुछ जानने को मिलाओगा मिलते हैं विडियो में तब तक लिए जय हिन जय भारत